हिंदी कक्षा तीन, भाषा भारती, पाठ आठ, हमारा राष्ट्रीय ध्वज। सुप्रभात प्यारे बच्चों, आज हम भाषा भारती के पाठ आठ, हमारा राष्ट्रीय ध्वज यानी कि हमारा राष्ट्रीय झंडा के बारे में आज हम पढ़ने जाएँगे। बच्चों, आपने सबने हमारा राष्ट्रीय ध्वज तो देखा ही होगा, हमारा झंडा, तिरंगा झंडा। आइए आज उसके बारे में हम कुछ ज्ञान प्राप्त करते हैं। भारत के राष्ट्रीय ध्वज को तिरंगा कहते हैं। राष्ट्रीय ध्वज देश की स्वतंत्रता का प्रतीक होता है। हमारे राष्ट्रीय ध्वज में तीन रंग विद्यमान हैं, केसरी, सफेद व हरा। इसकी वजह से इसका नाम तिरंगा रखा गया है। आइए बच्चों, इस पाठ का उद्देश्य देखते हैं। इस पाठ को पढ़ने का उद्देश्य है कि हम राष्ट्रीय झंडे की महत्ता को समझना और उसके प्रति आदर और सम्मान प्रकट करना, यानी कि इस पाठ को पढ़ने का यह उद्देश्य होगा कि हम अपने राष्ट्रीय झंडे की महत्ता यानी कि उसकी इम्पोर्टेंस, उसके महत्व को समझेंगे और उसके प्रति आदर और सम्मान अपने अंदर प्रकट करेंगे। आइए बच्चों, पाठ में आए कुछ कठिन शब्दों को देखते हैं। कर्मठता, कर्तव्य के प्रति निष्ठा, तिरंगा, तीन रंगों वाला, पर्व, त्योहार, समृद्धि, खुशहाली, योद्धा, युद्ध लड़ने वाला, निरंतर, लगातार, त्याग, बलिदान, सम्मान, आदर। पाठ आठ, हमारा राष्ट्रीय ध्वज। अध्यापिका, बच्चों आज हम राष्ट्रीय ध्वज के बारे में कुछ जानकारी प्राप्त करेंगे। तो एक कक्षा में अध्यापिका आती है और वह बच्चों से कहती है कि बच्चों आज हम राष्ट्रीय ध्वज के बारे में कुछ जानकारी प्राप्त करेंगे। किसी देश का ध्वज उसके, किसी देश का ध्वज उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो अध्यापिका जी कहती हैं कि किसी भी देश का ध्वज क्यों ना हो, वह उस देश के लिए बहुत ही अधिक महत्वपूर्ण होता है।
प्रत्येक नागरिक को ध्वज का सम्मान करना चाहिए। प्रत्येक देश का अपना राष्ट्रीय ध्वज होता है। तो अध्यापिका जी बच्चों को समझा रही हैं कि प्रत्येक नागरिक को, नागरिक कौन होते हैं? जो देश में लोग रहते हैं। तो वह बता रही हैं कि प्रत्येक नागरिक को ध्वज को, ध्वज का सम्मान करना चाहिए, उसका आदर करना चाहिए और जो प्रत्येक देश का अपना, एक अपना ही राष्ट्रीय ध्वज होता है। स्वाति, हमारा राष्ट्रीय ध्वज कौन सा है? तो एक वहाँ पे बालिका बैठी है, विद्यार्थी बैठी है जो पूछ रही है अपनी अध्यापिका जी से कि अध्यापिका जी हमारा राष्ट्रीय ध्वज कौन सा है? तो आइए देखते हैं इस पर उसकी अध्यापिका जी ने उसको क्या जवाब दिया। अध्यापिका, हमारे देश का ध्वज तीन रंगों का है, इसलिए इसे तिरंगा भी कहते हैं। तिरंगा हमारे देश का राष्ट्रीय ध्वज है। तो अब अध्यापिका जो है वो स्वाति को बता रही है कि जो हमारा राष्ट्रीय ध्वज है वह तीन रंगों का है, इसलिए इसे तिरंगा भी कहा जाता है। और हमारे देश का जो तिरंगा है वह हमारे देश का राष्ट्रीय ध्वज है। अब एक विद्यार्थी अक्षय है, वह भी कुछ पूछ रहा है या बता रहा है, आइए देखते हैं। हमारे ध्वज में तीन पट्टियाँ होती हैं, आप हमें उनके बारे में बताइए। अब अक्षय जो है वो अध्यापिका जी को बता रहा है और उनसे कह भी रहा है कि अध्यापिका जी, हमारा जो ध्वज है उसमें तीन पट्टियाँ होती हैं, कृपया करके आप हमें उन तीन पट्टियों के बारे में बताइए। अर्जुन जो दूसरा विद्यार्थी है वह कह रहा है, हमारे झंडे में तीन रंग क्यों रखे गए हैं? तो वह अब पूछ रहा है कि हमारे झंडे में तीन रंग ही क्यों रखे गए हैं। आइए देखते हैं अब इस पर अध्यापिका जी क्या कहती हैं। प्रत्येक रंग का अलग-अलग महत्व है। झंडे में सबसे ऊपर केसरिया रंग की पट्टी है। यह बताती है कि भारतवासी वीर हैं। यह रंग वीरता और त्याग का सूचक है। पुराने समय में हमारे वीर योद्धा केसरिया वस्त्र पहनकर युद्ध भूमि में जाया करते थे। तो अब अध्यापिका जी क्या बता रही हैं? अध्यापिका जी बता रही हैं कि जो हमारा राष्ट्रीय ध्वज है उसमें प्रत्येक रंग का अलग-अलग महत्व है। तो हमारे झंडे में जो सबसे ऊपर आता है वह है केसरिया रंग। केसरिया के रंग की जो पट्टी है वह बताती है कि जो भारतवासी हैं वह एक वीर हैं। यह रंग वीरता और त्याग का सूचक है। और पुराने समय में जो हमारे वीर योद्धा थे वो केसरिया रंग का वस्त्र पहनकर ही युद्ध भूमि में जाया करते थे।
तो बच्चों, आशा करती हूँ आपको पाठ के इस भाग में समझ में आया होगा कि हमारे झंडे में कितनी पट्टियाँ होती हैं और सबसे ऊपर जो पट्टी है वो किस रंग की है और वो किस बात का प्रतीक है। बाकी की जानकारी हमारे राष्ट्रीय ध्वज के बारे में हम अगले पाठ में पढ़ेंगे।